हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं रिया राठौड़ एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ SSC Wallah यूट्यूब चैनल पर, और मैं ये उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप लोग की स्टडी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। आ, एक छोटा सा डाउट है हम लोगों का, अक्सर हम बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं कि हमारे एग्जाम में जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो टॉपिक होता है और जो हम सबके लिए एकदम नया होता है वो है करंट अफेयर। भाई करंट अफेयर को कैसे कवर करें और प्लस करंट अफेयर का जो आ, मतलब वेटेज है हमारे एग्जाम में वो कितना है और प्लस वो कितना ज़्यादा ज़रूरी है हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इन सब के ऊपर हम लोग आज डिस्कशन करने वाले हैं। तो आपके सबसे पहले जितने भी सवाल हैं वो सारे के सारे इस वाले सेशन में मैं लेकर के आई हूँ। तो भाई शुरू किया जाए आज का सेशन। बहुत बड़ा सेशन नहीं होने वाला, आठ से दस मिनट का सेशन होने वाला है, लेकिन यकीन मानिए कि आपके आगामी एग्जाम्स के लिए ये सेशन जो रहने वाला है वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। तो शुरू करें आज का सेशन, शुरू करें शुरू करें शुरू करें, आ जाओ। सबसे पहले अगर मैं आपसे बात करूं तो करंट अफेयर, हम सभी का जो एक कॉमन डाउट होता है वो होता है how to prepare current affairs, current affair को तैयार कैसे करें, प्लस हम करंट अफेयर को तैयार कहाँ से करें, है ना। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको ये लगता है कि जैसे ही एग्जाम आएगा मैं मैगजीन से पढ़ लूंगा, या फिर जितने भी आप लोगों की जो छोटी छोटी पतली पतली बुक्स होती हैं भाई मैं उनसे पढ़ के कवर कर लूंगा। तो भाई पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। अब पॉसिबल कैसे नहीं है तो उनको लेकर के हम लोग जो है वो डिस्कशन करने वाले हैं। तो भाई how to prepare current affair. Current affair आपके दैनिक जीवन का हिस्सा होना चाहिए। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि सबसे बेसिक और सबसे जो महत्वपूर्ण बात है वो यही है कि आपका जो डेली रूटीन होता है, अब डेली रूटीन में हमारी बहुत सारी चीज़ें शामिल होती है। बहुत सारी चीज़ें शामिल होने का मतलब होता है कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन जिनकी हमें हैबिट होती है कि हम पर्टिकुलर करते ही करते हैं, ठीक है। बाकी दो चार एग्जाम्पल्स आप लोग बहुत अच्छे तरीके से वाकिफ हैं, लेकिन मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि भाई देखो, करंट अफेयर आपके दैनिक जीवन का हिस्सा होना चाहिए। पर्टिकुलर अपने चौबीस घंटे में से एटलीस्ट वन आवर आप लोग जो है वो करंट अफेयर के लिए निकालें, ठीक है। अब दैनिक जीवन की घटनाएं कैसे कैसे हो सकती हैं, तो क्या मैम आप थोड़ी बहुत बताएंगी, मतलब डेली रूटीन में जो है वो क्या क्या होता है? वैसे मुझे बताने की नीड नहीं है, ये जितनी चीज़ें आप देख रहे हैं ये सारी की सारी हमारी डेली रूटीन की चीज़ें हैं। उठते हैं सुबह, उठने के बाद सारे काम करते हैं, ब्रेकफास्ट हम लोगों को करना ही करना होता है। उसके बाद अगर समय मिला तो हम लोग अपने सेशंस को लेते हैं, हम लोग अपनी क्लासेस को जो है वो अटेंड करते हैं। नॉर्मली हम लोग जो फोकस करते हैं वो फोकस करते हैं मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस, है ना, साइंस। लेकिन ये ऐसा सब्जेक्ट होता है हम ये सोचते हैं कोई बात नहीं, दरकिनार करो, साइड करो, जब एग्जाम आएगा उस समय हम इसको पढ़ लेंगे। तो भाई पॉसिबल ही नहीं है। तो सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण जो पॉइंट है वो यही है कि भाई करंट अफेयर आपके दैनिक जीवन का हिस्सा होना चाहिए पर डे, यानी कि डेली।
आपका जो डेली रूटीन होता है उसमें एक हिस्सा जो होना चाहिए वो करंट अफेयर का होना चाहिए। देखो हैबिट बहुत ज़रूरी है। मान लेते हैं किसी को गाने सुनने की आदत है, जब तक आप गाना नहीं सुनेंगे दिन में आपको ये लगेगा कि भाई कुछ अधूरा सा है, है ना, कुछ कमी सी महसूस हो रही है। अब कुछ लोगों को डांस करने का शौक है, तो भाई मान लो जब आप डांस नहीं करते हैं तो आपको लगता है नहीं आज कुछ चीज़ ऐसी है जो छूट गई है या जो अधूरी रह गई है। या फिर मैं सीधे शब्दों में बोलूँ तो नॉर्मली होता है बात करने की जो हैबिट होती है, मतलब नॉर्मली ऐसा हो सकता है ना कि दिन में एटलीस्ट तीन बार या दिन में एटलीस्ट चार बार तो बात जो है वो होनी ही होनी चाहिए। तो भाई वो क्यों होती है? क्योंकि वो हमारे हैबिट में शामिल हो गई है, या फिर हम ये कह सकते हैं कि हमें उन चीज़ों की आदत पड़ गई है। तो भाई करंट अफेयर भी एक ऐसा ही सब्जेक्ट है जिसका आ, मतलब जिसकी आदत पड़ना बहुत ज़रूरी है आपके जीवन में, ठीक है। तो जैसे ही आप लोगों के डेली रूटीन्स होते हैं तो करंट अफेयर भी आपके दैनिक जीवन का जो है वो हिस्सा होना चाहिए। आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं थोड़ा सा हम अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ क्या है। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि आप अपने एम को अचीव करना चाहते हैं तो भाई अपने एम को अचीव करने के लिए सबसे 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 ज़्यादा ज़रूरी क्या है जो आपको आपके जीवन में मिलना चाहिए या ये मेरे जीवन में होना चाहिए। अब कुछ लोग कहेंगे कि मैम हमारे जीवन में तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हमारे माता पिता हैं, ठीक है, पहला स्थान माता पिता का ही होता है। अब कुछ बालक बालिकाएं कहेंगे कि मैम सबसे ज़्यादा ज़रूरी जीवन में गुरु है, क्योंकि गुरु से हम पढ़ते हैं, गुरु से हम चीज़ों को सीखते हैं, गुरु का काम ही होता है चीज़ों को सिखाना। अब सबकी अपनी अपनी राय होगी कि हमारे लिए ये ज़रूरी है, हमारे लिए वो ज़रूरी है, लेकिन एक बेसिक सा और एक कॉमन सा सवाल आप सभी से है कि भाई हमें अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो है वो क्या होना चाहिए। थोड़ा सा सोचिए, उसके बाद आप मुझे जो है वो बता सकते हैं कि हाँ हमारे लिए ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। हाँ ठीक है, तो अगर मैं आपसे ये कहूँ कि ज़िंदगी में इफ़ अगर आप अपने एम को हासिल करना चाहते हैं या आप अपने गोल को अचीव करना चाहते हैं तो ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी है वो है डिसिप्लिन। डिसिप्लिन की अगर मैं बात करूं तो भाई अनुशासन, ठीक है, ज़िंदगी में अनुशासन का होना बहुत ज़रूरी है। अब अनुशासन का मतलब ये नहीं कि कोई आए और तुमसे ये कहे कि भाई सुनो निशाचर बनने की ज़रूरत नहीं है, सुबह जल्दी उठो चार बजे और चार बजे उठ करके पढ़ो, पॉसिबल ही नहीं है। भाई मेरी आदत ही है रात को चार बजे तक पढ़ने की, तो मैं सुबह क्यों उठूं? अपनी चीज़ों को किसी के कहने अनुसार आप बिल्कुल चेंज ना करें। अगर आपको लगता है कि हाँ रात का टाइम मेरे लिए अच्छा है या रात को मुझे चीज़ें बहुत अच्छी याद होती है, तो मैं कहती बिल्कुल ना उठें आप सुबह, क्यों उठ करके पढ़ना? भाई मेन टारगेट ही है चीज़ों को याद करना, है ना, चीज़ों को सीखना। अगर वो चीज़ मुझे रात में याद हो रही है तो मैं क्यों जाऊँ, है ना, क्यों सुबह उठूँ मैं? तो सबसे ज़्यादा और सबसे महत्वपूर्ण जो फैक्टर होता है हमारी तैयारी में वो होता है डिसिप्लिन।
आप एटलीस्ट अपने आप को, मतलब अपना माइंड आप इस तरीके से सेट करें कि भाई इसको इतना समय देना है तो भाई तय है, देना है मतलब देना है। अगर मैं दो घंटे मैथ लगाऊंगा तो मैं दो घंटे रीजनिंग भी तो लगाऊंगा, ये भी तो एग्जाम में आती है। भाई दो घंटे मैं करंट भी पढ़ूंगा, या फिर मैं भाई दो घंटे मत भी पढ़ो, दो घंटे इंग्लिश तो पढ़ूंगा एटलीस्ट मैं। मैम दो घंटे जीके जीएस भी पढ़ूंगा, जीके जीएस में इतने सारे सब्जेक्ट्स आते हैं। लेकिन अगर मैं आपसे ये कहूँ कि सिर्फ एक करंट अफेयर से आप जिस भी किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसमें अगर आप आठ से दस क्वेश्चन अचीव कर पा रहे हैं तो इसमें गलत क्या है? तो अपने जीवन में डिसिप्लिन या अनुशासन का होना बहुत ज़रूरी है। कई बार ऐसा मन करता है कि हाँ आज मैंने चार घंटे पढ़ लिया, आज मैंने छः घंटे पढ़ लिया, मैं आज छः घंटे पढ़ लिया, मैं अगले दो दिन तक क्यों पढ़ूं, क्योंकि मैं छः घंटे ऑलरेडी पढ़ चुका हूँ। ऐसा नहीं होता, यकीन मानो आज अगर आप दो घंटे पढ़ रहे हैं तो भाई तय करो कि पर डे मुझे चीज़ों को बढ़ाना है, कम नहीं करना है। ये दो घंटे तो मैं पढ़ूंगा ही पढ़ूंगा, लेकिन कल मैं तीन घंटे भी तो पढ़ूंगा, या फिर मैं तीन घंटे भी तो पढ़ सकता हूँ। कैपेसिटी को इंक्रीज करना है अपनी, ठीक है। और सबसे मेन जो फैक्टर है वो होता है ज़िंदगी में डिसिप्लिन। जब तक आप अपने गोल को अचीव नहीं कर लेते या जब तक आप अपने एम को अचीव नहीं कर लेते, अनुशासन जीवन में बहुत ज़रूरी है, स्पेशली विद्यार्थी जीवन में, ठीक है। अब आते हैं आपके जो कॉमन क्वेश्चंस होते हैं उनके ऊपर बढ़ते हैं। हाँ जी, करंट अफेयर की तैयारी जो है वो कैसे करें? आप जिस भी किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, मान लेते हैं आप में से बहुत सारे लोग सी एच एस एल की तैयारी कर रहे हैं, आप में से बहुत सारे लोग सी जी एल की तैयारी कर रहे हैं, आप में से बहुत सारे लोग हैं जो स्टेट एग्जाम्स की तैयारी कर रहे होते हैं। स्टेट एग्जाम्स बोले तो जैसे M P S I, Rajasthan S I, U P S I, M P constable, Rajasthan constable या यूपी कांस्टेबल, या फिर एम पी में जो पटवारी की वैकेंसीज आती हैं, राजस्थान में पटवारी की वैकेंसीज आती हैं। तो भाई सबसे बड़ी बात है कि आप एटलीस्ट लास्ट फाइव ईयर के प्रीवियस ईयर को देखें, प्रीवियस ईयर को एनालिसिस करें कि क्वेश्चंस एक्चुअल में बन कहाँ से रहे हैं या क्वेश्चंस एक्चुअल में बन कैसे रहे हैं। तो जब हमें प्रीवियस ईयर का पता होगा उसी बिहाफ पे तो हम अपनी आगे की तैयारी को कंटिन्यू करेंगे। तो सबसे ज़रूरी, या फिर हम ये बोल सकते हैं कि सेकंड सबसे इंपॉर्टेंट जो पार्ट होता है वो होता है प्रीवियस ईयर का एनालिसिस लगाना, क्योंकि आपको ये पता लगेगा कि अपनी तैयारी को, मतलब हमारी तैयारी है किस लेवल पर या इस तैयारी को हमें किस लेवल पर लेकर के जाना है, ठीक है। अब सबसे बड़ी बात होती है कि भाई मेन मैम इतनी देर से जिसके लिए आए हैं एटलीस्ट आप वो तो बताओ कि करंट अफेयर को तैयार कैसे करें। तो ध्यान से देखो, सबसे पहले तो आप जहां कहीं से भी पढ़ रहे हैं, एक्स वाई जेड मैगजीन से आप पढ़ रहे हो, या आप डेली कहीं से वाई टी सेशंस को आप ले रहे हो, या आप न्यूज़पेपर से पढ़ रहे हो, जहां कहीं से भी आप पढ़ रहे हो, शॉर्ट नोट्स का होना बहुत ज़रूरी है। हम ये नहीं कहते कि आप डिट्टो लैंग्वेज में चीज़ों को प्रिपेयर करें, लेकिन आपके पास आपकी कॉपी में शॉर्ट नोट्स का होना बहुत ज़रूरी है।
ठीक है, तो आप लोगों को जो नोट्स हैं वो बनाना है। आप न्यूज़पेपर पढ़ सकते हैं, जैसे बैंकिंग वाले होते हैं या फिर जो एसएससी में जो मतलब सीजीएल इन सब की तैयारी करते हैं तो उनके लिए न्यूज़पेपर बहुत ज़रूरी है। न्यूज़पेपर में भी अगर हम बात करें तो इंडियन एक्सप्रेस आप पढ़ सकते हैं, द हिंदू आप लोग पढ़ सकते हैं, अगर आपकी पढ़ने की स्पीड बहुत अच्छी है या फिर आप चीज़ों को समझ सकते हैं उस अकॉर्डिंग। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो daily YouTube current affair class, आपको जिस भी टीचर का पढ़ाया हुआ समझाया मतलब समझ में आ रहा है या जिस भी टीचर से आप पढ़ रहे हैं, पढ़ाने को तो यूट्यूब पर बहुत लोग पढ़ा रहे हैं, लेकिन आपको किनका पढ़ाया हुआ समझ में आ रहा है ये मायने रखता है। ठीक है, तो पर्टिकुलर एटलीस्ट एक सेशन अपना तय कर लो कि भाई सुबह मॉर्निंग में एक सेशन मुझे लेना है, चाहे वो छः से सात बजे का हो, चाहे वो सात से आठ बजे का सेशन हो, मैं डेली एटलीस्ट एक घंटा करंट अफेयर को जो है वो देने वाला हूँ। ठीक है, तो आप अपने शॉर्ट्स नोट तैयार करें, आप न्यूज़पेपर जो है वो रीड कर सकते हैं, डेली यूट्यूब से क्लास ले सकते हैं करंट अफेयर की, जहाँ से भी आपको समझ आ रहा है उस अकॉर्डिंग। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। भाई सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले जो सवाल होते हैं वो कहाँ कहाँ से हमारे एग्जाम में पुट होते हैं। मैं जितने प्रीवियस ईयर एनालिसिस किया है या जितना अब तक मैंने देखा है, तो मतलब कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं या कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आए हुए हैं, उस बिहाफ पे ये सेशन जो है वो मैंने तैयार करा है। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो रिसेंटली जो भी अवार्ड्स मिले हैं, या जैसे ज्ञानपीठ अवार्ड्स हो गए, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार हो गए, ग्रैमी अवार्ड्स हो गए, ऑस्कर हो गए, नोबेल प्राइज हो गए। अभी रिसेंटली नोबेल प्राइज से बहुत सारे क्वेश्चन आए हुए हैं, तो याद रखिएगा अवार्ड से हम क्वेश्चंस को कर सकते हैं। या फिर जब हम बात करते हैं स्पोर्ट्स से, जैसे कि जावलिन थ्रो सात अगस्त नीरज चोपड़ा भारत के लिए गोल्ड लेकर के आए थे ओलंपिक में, तो भाई भारत में जावलिन थ्रो डे कब मनाया जाएगा? तो मैम सेवन्थ ऑफ अगस्त को जावलिन थ्रो जो है, जावलिन थ्रो डे जो है वो सेलिब्रेट किया जाएगा या मनाया जाएगा। ठीक है, उसके बाद अगर मैं बात करूं तो भाई जितने भी इंडेक्स होते हैं, प्लस अगर हम बात करते हैं तो स्टेट इंडेक्स, जैसे हम लोगों ने स्टेट इंडेक्स पढ़ा है, नीति आयोग का ये स्टेट इंडेक्स जारी किया गया है, है ना। या फिर हम बोल सकते हैं कि जैसे क्लीन एनर्जी में जो है वो भारत का कौन सा स्टेट टॉप पर है, है ना, या फूड इंडेक्स में भारत का कौन सा स्टेट जो है वो टॉप पर है, स्वच्छता के मामले में भारत का कौन सा स्टेट है जो कि टॉप पर है। तो इस तरीके से तो स्टेट इंडेक्स भी आपके एग्जाम में आते हैं। मिलिट्री एक्सरसाइज, जैसे मान लेते हैं कि हमारी कोई एक्सरसाइज है जिमेक्स, तो जिमेक्स हमारी जापान के साथ होती है। मैं बोलूँ बोल्ड कुरुक्षेत्र, तो भाई सिंगापुर के साथ हुई है, थर्टींथ वाला एडिशन हुआ है। जब हम बात करते हैं एकता एक्सरसाइज किसके साथ हुई, तो मैम मालदीव के साथ हुई है। कौन सा एडिशन रहा, प्लस उसका वेन्यू क्या रहा, प्लस एक्सरसाइज जो है ये किस देश के साथ हुई है, पूछता ही पूछता है एग्जामिनर। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो जो भी आपका इकोनॉमिक सर्वे रहेगा वो भी आपके एग्जाम में जो है वो क्वेश्चंस बनते हैं। अच्छा, बुक्स एंड ऑथर, अभी रिसेंट में अगर जो भी बुक्स न्यूज में रही हैं तो उस बुक का ऑथर कौन है, प्लस उस बुक को लॉन्च किसके द्वारा किया गया है, ये भी हमारे एग्जाम में पूछा जाता है। उसके बाद अगर मैं बात करूं आर्ट और कल्चर, तो आर्ट और कल्चर के बेस पर स्टेट रिलेवेंट क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में जो है वो पूछे जा सकते हैं। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो केंद्र सरकार कोई सरकार मतलब स्टेट गवर्नमेंट अगर कोई स्कीम लेकर आ रही है या सेंट्रल गवर्नमेंट कोई स्कीम लेकर के आ रही है तो वो भी हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बनती है।
ठीक है, जैसे हम लोगों ने अभी वात्सल्य स्कीम को पढ़ा था कि भाई वात्सल्य स्कीम जो है वो कहाँ की है, या मोघर स्कीम जो है वो कहाँ की है, वन फैमिली वन आईडी ये कहाँ की स्कीम है, कुछ इस तरीके से। ठीक है, मुख्यमंत्री सूखाश्रय सहायता कोष ये कौन से स्टेट की है। तो स्टेट गवर्नमेंट की जो स्कीम्स होती हैं वो भी पूछी जाती हैं। अपॉइंटमेंट्स जो रिसेंटली अभी कुछ अपॉइंटमेंट्स हुई हैं या जो नई नियुक्तियां हुई हैं, जैसे कि अभी रॉ के हेड बदले हैं, अभी रिसेंटली बीएसएफ के हेड बदले हैं, एसएसबी के अध्यक्ष हैं वो बदली हैं, तो अपॉइंटमेंट से रिलेटेड क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ऑब्यूचरी, पहले ऑब्यूचरी नहीं पूछता था, लेकिन इस समय ऑब्यूचरी का जो पार्ट है वो इन्होंने बढ़ा दिया है। एटलीस्ट एक या दो ऑब्यूचरी आपको पूछने के लिए मिल जाती है, चाहे वो नेशनल हो चाहे वो इंटरनेशनल हो। ठीक है, निधन। इसके अलावा जैसे हम जीआई टैग की बात करते हैं तो स्पेशली कौन सा प्रोडक्ट जो है वो किस स्टेट का है, या ये जीआई टैग जो है वो किस स्टेट का है, जीआई टैग से क्वेश्चन बनते हैं हमारे एग्जाम में। बजट से स्पेशली क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में बनता ही बनता है। एक क्वेश्चन आप लेके मतलब लिख के ले लो कि बजट से क्वेश्चन जो है वो आता ही आता है। बजट के अलावा अगर मैं बात करूँ तो भाई स्टेट गवर्नमेंट की जो स्कीम्स होंगी, या फिर अगर हम बात करते हैं मोबाइल एप्लीकेशन, तो कौन सा मोबाइल एप्लीकेशन किस स्टेट के द्वारा लॉन्च किया गया या किस मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया। ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करते हैं रिपोर्ट्स या ऑर्गेनाइजेशन, कौन सी रिपोर्ट कौन सा ऑर्गेनाइजेशन जो है वो प्रकाशित करता है, या कौन सी रिपोर्ट को जो है वो कौन सा ऑर्गेनाइजेशन जो है वो रिलीज करता है। ठीक है, इसके बाद अगर हम बात करते हैं सबमिट या कॉन्फ्रेंस, भाई सबमिट और कॉन्फ्रेंस आता ही आता है, ये टॉपिक है हमारे करंट अफेयर के, है ना। जो भी मोदी जी के जितने भी समिट्स हुए हैं, या मोदी जी भारत के बाहर किन किन देशों की यात्रा पर जो है वो गए हैं या कब गए हैं, कौन से देश से उनको कौन सा अवार्ड मिला है। ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करते हैं news related to army, navy, air force, IIT, DRDO, ISRO, अगर डीआरडीओ ने कोई परीक्षण किया है या इसरो ने कोई परीक्षण किया, जैसे अभी चंद्रयान थ्री का परीक्षण किया जाना है फोर्टीन ऑफ जुलाई को, तो निश्चित ही आप लिख के ले लो, है ना, निश्चित ही आप लिख के ले लो कि एटलीस्ट आप लोगों का क्वेश्चन जो है वो बनेगा ही बनेगा, है ना, डीआरडीओ या फिर अगर हम बात करते हैं तो इसरो। इतनी बात आप लोगों को क्या रखनी है, याद रखनी है। अब ये एक छोटा सा ओवरव्यू है जो अब तक हम लोगों ने सीखा। हम लोगों ने बस केवल ये देखा कि भाई अपने स्टडी जो मटेरियल होता है ना वो एटलीस्ट आप उसको लिमिटेड रखें। आप प्रीवियस ईयर को एनालिसिस करें, उसके बाद अपने स्टडी मटेरियल को आप जो है वो क्या करें, वो आप लिमिटेड रखें, है ना। आप ऑनलाइन क्या कर सकते हैं, आप नोट्स जो हैं वो बना सकते हैं। बेटा देखो, बहुत ज़्यादा ये भी नहीं है कि हम रटे जा रहे हैं, रटे जा रहे हैं, रटे जा रहे हैं। करंट अफेयर रटने वाला सब्जेक्ट है ही नहीं। इसको तैयार करने का सबसे बेस्ट और फाइनल डोज जो है वो अभी एक मिनट में हम आपको देने वाले हैं। उसके बाद अगर हम बात कर सकते हैं तो भाई आप revision is the key of success, revision सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अब रिवीजन भी किस तरीके का होगा, तो भाई सीधी सी एक टैबलेट होती है जिसको हम कहते हैं डी डब्ल्यू एम वाली टैबलेट। ठीक है, अब ये डी डब्ल्यू एम वाली टैबलेट कैसी होगी, डी डब्ल्यू एम, D W M, ठीक है। एक तो डेली सेशन आपको लेना है करंट अफेयर का, फिर आप लोगों को वीकली रिवीजन करना है करंट अफेयर का, और उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो आप लोगों को मंथली सेशन जो है वो कवर करना है करंट अफेयर का। बेटा जी इसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है कि आप करंट अफेयर को कवर कर सकें। डेली, वीकली और मंथली। डिसिप्लिन और चीज़ों को कैसे कंटिन्यू करना है ये आपसे बेहतर अब कोई नहीं जानता आफ्टर दिस सेशन, ठीक है। तो होप सो आपको हेल्प मिलेगी अपने आगे की तैयारी के लिए। बाकी मैं तो आपसे बेस्ट ऑफ लक ही कहूँ, बेस्ट ऑफ लक ही कहूँगी। आप जिस भी किसी एग्जाम की तैयारी करें निश्चित ही आप उसमें सफलता पाएँ, ठीक है। Thank you so much, bye bye, best of luck.